हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे transmission of pressure in the liquid क्या होता है। सो, पास्कल नाम के एक फ्रेंच साइंटिस्ट ने ये कहा था कि the pressure exerted at any point on an enclosed liquid is transmitted equally and undiminished in all directions. इसको अगर सिंपलर वे में समझें तो अगर आप किसी भी लिक्विड पे पे एक pressure exert करते हैं किसी भी पॉइंट पे तो वो इस pressure को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देगा ऑल डायरेक्शंस में। जैसे कि हम इस एग्जांपल में देख सकते हैं कि इस वेसल में अगर आप इस पॉइंट से pressure exert करते हैं तो वो इन सारे डायरेक्शंस में pressure distribute कर देगा। सो, ये लिक्विड की एक प्रॉपर्टी है। ये क्यों होता है देखने के लिए हम देखेंगे माइक्रोस्कोपिक लेवल पे। एक जो लिक्विड होता है वो बना हुआ होता है बहुत सारे पार्टिकल्स से। सो, जब भी कोई अगर इन पार्टिकल्स पे यहाँ पे pressure exert करता है तो ये pressure ये pressure particle by particle distribute होता है और ये pressure यहाँ से यहाँ एक्सचेंज होता है, फिर यहाँ पे यहाँ से यहाँ ट्रांसमिट किया जाता है, फिर यहाँ से यहाँ ट्रांसमिट किया जाता है, फिर ऐसे particle to particle जब ट्रांसमिट किया जाता है और बिल्कुल एंड में जब पहुँच पहुँच जाते हैं सो वो फाइनल होता है, यहाँ पे इम्पैक्ट होता है, जिससे कि pressure फील होता है। उसी तरीके से ऑल डायरेक्शन ये होता है। यहाँ पे जब ये पार्टिकल यहाँ तक पहुँचेगा तो यहाँ पे pressure exert होगा। इसलिए ये जो पार्टिकल्स हैं ये फ्रीली मूविंग पार्टिकल्स होते हैं लिक्विड में डेंसिटी के अकॉर्डिंग। जितनी कम डेंसिटी होगी उतने ज़्यादा पार्टिकल्स फ्रीली मूवेबल होंगे एंड जितनी हाई डेंसिटी होगी उतने कम मूवेबल। सो जब भी pressure exert होता है ये Liquids एक दूसरे से टकरा कर वो जो pressure है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करते हैं एंड जब वो किसी चीज़ से टकराते हैं फाइनली सो वो वहाँ पे final point of impact होता है। इन पार्टिकल्स की कोई डायरेक्शन नहीं होती, इसलिए ये ऑल डायरेक्शंस में इक्वली एक्सर्ट करते हैं pressure को। और जो लिक्विड की कैरेक्टरिस्टिक्स है कि जितनी ज़्यादा डेप्थ होगी उतना ज़्यादा pressure होगा। लिक्विड pressure का एक्सटेंट जानने के लिए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे कि हमने प्रॉपर्टी पता है, जैसे कि लिक्विड की जो प्रॉपर्टी है कि जितनी ज़्यादा डेप्थ होगी उतना ही ज़्यादा pressure होगा। सो उसके अकॉर्डिंग कुछ एग्जाम्पल लेके देखते हैं। जो ओशन में उतरते वक्त जो deep sea divers होते हैं वो ऐसे तो वो ऐसे स्पेशल शूट्स पहन के जाते हैं ताकि उनके ऊपर जो ओशन का जो pressure है वो कंट्रोल में रहे एंड वो उस pressure को झेल सके, क्योंकि जो डीप सी में जो pressure होता है वो इनफ होता है एक ह्यूमन बॉडी को क्रश कर देने के लिए। उसी तरीके से दूसरा एग्जांपल देखते हैं कि जब भी कभी deep sea fishes को फिश करके सरफेस पर लाया जाता है तब अक्सर उनकी बॉडीज एक्सप्लोड हो जाती हैं, क्योंकि जो deep sea fishes होती हैं वो वो काफ़ी हाई pressure पे होती हैं ताकि वो जो डीप सी का जो pressure उनके ऊपर है उसको झेल सकें। एंड जब भी सरफेस पर लाया जाता है तो अचानक से जो pressure है वो काफ़ी कम हो जाता है, जबकि उनकी बॉडी के अंदर जो pressure है वो काफ़ी हाई होता है। इसलिए ये जो डिफरेंस है उसकी वजह से उनकी बॉडी एक्सप्लोड हो जाती है। उसी तरीके से एक और एग्जांपल देखते हैं। सबमरीन्स जो होती हैं वो स्पेशल मेटल से बनी होती है ताकि वो ओशन के pressure को झेल सके एंड सेफली सरफेस पे भी आ सके। सो आइए इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं।
जैसे कि इस एक्सपेरिमेंट में अगर हम दो ट्यूब ले लें एंड एक ट्यूब के ऊपर हम pressure रखें फोर्स F1 और इस ट्यूब को हम कनेक्ट कर दें दूसरी ट्यूब से, अगर हम इस बार पे pressure exert करेंगे तो ये जो जो pressure है वो यहाँ से ट्रांसमिट होता हुआ अपने आप इस बार को लिफ्ट कर देगा, क्योंकि यहाँ पे जो पार्टिकल्स हैं जब फोर्स अप्लाई होगी ये पार्टिकल्स एक दूसरे को धक्का मारेंगे एंड ये पार्टिकल्स एक दूसरे को पुश करेंगे एंड ये यहाँ पे pressure अप्लाई होगा, बट ये जो सॉलिड सरफेस है इसलिए ये मूव नहीं होगा और हम यहाँ पे एक्शन देख नहीं पाएंगे। और तो ये सेम pressure यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होते होते यहाँ तक पहुँचेगा और इस बार को ऊपर लिफ्ट कर देगा। सो इसे कहेंगे transmission of pressure. अब इसका एक real life example देखते हैं। जो कंस्ट्रक्शन मशीन्स होती हैं वो भी इसी फिनोमेना पे काम करती है कि एक, एक पॉइंट पे pressure apply किया हुआ लिक्विड अपने आप अदर पॉइंट्स पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। एंड जो आप देखते हैं हाइड्रोलिक पॉइंट्स, जो कि ये कंस्ट्रक्शन मशीन्स में जो आर्म्स होते हैं वो काफ़ी हैवी ड्यूटी काम करते हैं एंड उनके लिए वो हमें वो काम करने के लिए उन्हें चाहिए extreme power. Extreme power के लिए हम हाइड्रोलिक्स का यूज़ करते हैं। हाइड्रोलिक्स में ये जो सेक्शन होता है इनमें लिक्विड फिल्ड होता है एंड pressure यहाँ से जनरेट किया जाता है। इसका जो pressure है वो यहाँ से कंट्रोल किया जाता है, जिससे कि ये बार, जिससे कि ये सिलेंडर अंदर या बाहर जाता है। अगर ये बाहर की तरफ जा रहा है तो ये आर्म अंदर की तरफ फोल्ड होगा, वेरस जब हम यहाँ पे pressure reduce किया जाएगा तो ये आर्म एक्सटेंड होगा। तो इसी तरीके से लिक्विड pressure को वेरी करके इन मशीनों से काम कराया जाता है। इनके अंदर जो लिक्विड होता है वो अलग डेंसिटी और अलग विस्कोसिटी का होता है। सो ये Liquids वेरी करते हैं application के हिसाब से। Liquids को यूज़ करके काफ़ी ज़्यादा हाई pressure create किया जा सकता है, जिससे कि हैवी ड्यूटी वर्क इजीली किया जा सकता है। सो ये थे लिक्विड pressure के कुछ applications. सो आज के वीडियो में हमने देखा transmission of pressure in a liquid. जब भी किसी लिक्विड पे pressure exert किया जाता है तो वो कैसे ऑल डायरेक्शंस में इक्वली ट्रांसमिट होता है, एंड कुछ एग्जांपल्स भी देखे हमने, एंड पास्कल्स लॉ के बारे में पढ़ा, एंड फिर कुछ real life applications भी देखे हमने कि कैसे लिक्विड pressure actual में यूज़ किया जाता है। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।